वनों के संरक्षण में मीडिया एक अहम भूमिका अदा कर सकता है। इसी विषय को लेकर शिमला में वन विभाग की ओर से एक दिवसीय मीडिया कार्यशाला का आयोजन किया गया, जिसमें शिमला के पत्रकारों और वन विशेषज्ञों ने वन के संरक्षण को लेकर विचार साझा किए। कार्यशाला की जानकारी देते हुए वन विभाग के deputy conservator forest publicity Raman Sharma ने बताया कि भविष्य के लिए वनों को बचाने के लिए मीडिया एक अहम भूमिका निभा सकता है। मीडिया के माध्यम से लोगों में वनों के संरक्षण को लेकर जागरूकता पैदा की जा सकती है और आपस में संवाद अच्छा हो, इसके लिए वन विभाग ने आज कार्यशाला का आयोजन किया है। सही जानकारी लोगों तक पहुंचे, इसके लिए वन विभाग और मीडिया के बीच संवाद होना जरूरी है।
ये जो वन विभाग और GIZ जर्मनी के सहयोग से एक मीडिया वर्कशॉप हम यहाँ कर रहे हैं शिमला में, इसका बैकग्राउंड ये है कि हम लोग ये समझते हैं कि मीडिया वालों के साथ हमारी इंटरेक्शन उतनी नहीं हो पाती और हम अपनी बातें जो साइंटिफिक बातें हैं अगर हम आम जनता तक पहुंचाना चाहते हैं तो बीच की कड़ी जो सबसे महत्वपूर्ण कड़ी है वो है हमारे मीडिया पर्सनल। तो जब तक हम उन्हीं को कन्विंस या समझा नहीं पाएंगे कि वन विभाग किस तरह से सरकार की नीतियों को, उनके कार्यक्रमों को क्रियान्वित करने के प्रति अग्रसर है और हम क्या कर रहे हैं, तो I think आम जनमानस तक ये बात पहुंचा पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है कि साइंटिफिकली कहाँ पे क्या किया जा रहा है, किस तरह के कार्य हैं। तो एक सोचा गया इस प्रोजेक्ट के तहत, because इसमें जो ये इसको एक टेक्निकल कोऑपरेशन प्रोजेक्ट कहते हैं, तो टेक्निकल कोऑपरेशन प्रोजेक्ट ये 2021 से शुरू हो गया है, 24 तक चलेगा और इसमें सहयोग जो है जर्मनी के GIZ के साथ वन विभाग himachal भी कर रहा है, उत्तराखंड भी कर रहा है, मध्य प्रदेश भी कर रहा है। तो आज हमने himachal में, शिमला में यहाँ के मीडिया वर्कशॉप की है, यहाँ के पर्सनल के साथ हम एक इंटरेक्ट करना चाह रहे हैं सो that हम अपनी बात उन तक पहुँचा पाएँ, वो हमारे पर्सपेक्टिव को समझ भी पाएँ, हमारे साथ उनकी इंटरेक्शंस भी बढ़ें और हमारी जो वन विभाग की जो कार्यवाही है उसे एक सही परिप्रेक्ष्य में, एक सही तरीके से जो है वो रिपोर्टिंग भी कर पाएँ। पॉजिटिव नेगेटिव हर तरह की न्यूज़ रहती है और होनी भी चाहिए, क्योंकि मीडिया जो है हमारा बहुत ही important, you know, as we say that it is the fourth pillar of democracy, so of course we need the support of uh, not only uh, media but uh, judiciary as well and uh, the other uh, the legislature as well to actually implement the policies of government in such a manner so that we strengthen the forest in such a manner that we can uh, you know success we can be successful in saving forest for future.
Shimla से नीरज डोगरा की रिपोर्ट।